Hi everyone, mind dose channel में आपका स्वागत है। आज हम attitude is everything book का समरी जानेंगे, जिसका ऑथर Jeff Keller हैं। तो शुरू करते हैं। चैप्टर वन, अपने दृष्टिकोण को मानसिक फिल्टर माने, जिसके माध्यम से हम दुनिया का अनुभव करते हैं। कुछ लोग दुनिया को आशावाद के फिल्टर से देखते हैं, जबकि अन्य लोग निराशावाद के फिल्टर के माध्यम से देखते हैं। नकारात्मक दृष्टिकोण वाले व्यक्ति दूसरों की गलतियां देखते हैं, सकारात्मक दृष्टिकोण वाले व्यक्ति दूसरों की अच्छाई देखते हैं। नकारात्मक दृष्टिकोण वाले व्यक्ति समस्याओं को देखते हैं, जबकि सकारात्मक दृष्टिकोण वाले व्यक्ति समाधान को देखते हैं। आपका दृष्टिकोण दुनिया के लिए आपकी खिड़की है। हम सभी अच्छे नज़रिए के साथ पैदा होते हैं। उस समय हमारा मानसिक खिड़की साफ होता है। यह बात हम छोटे बच्चे को देख के समझ सकते हैं कि वे कैसे खिलखिलाते रहते हैं, लेकिन समय के साथ हमें आलोचना का सामना करना पड़ता है, नकारात्मकता का सामना करना पड़ता है और लंबे समय के बाद हम भी हर चीज़ की निगेटिव पहलू को देखने लगते हैं। इस तरह हमारा मानसिक खिड़की गंदा हो जाता है। किसी को भी अपनी मानसिक खिड़की को गंदा न करने दे। यदि किसी की मानसिक खिड़की गंदा हो जाए तो इसे साफ किया जा सकता है। अपने दृष्टिकोण को बदलकर हर परिस्थिति में अच्छाई देखने की कोशिश करें, सकारात्मक सोचें, इससे आपकी मानसिक खिड़की साफ हो जाएगा। सफल होने के लिए सकारात्मक दृष्टिकोण बहुत जरूरी है। चैप्टर टू, हमारी सफलता इससे तय होती है कि हम किस बारे में सोचते हैं। हमेशा अपने लक्ष्य पे नज़र रखें, विशेष उपलब्धि के बारे में सोचें। हम जिस तरह से चीज़ों के बारे में सोचते रहते हैं वह एक दिन घटित हो जाता है। आप अपने लक्ष्यों को प्राप्त कर सकते हैं जब आप खुद पर विश्वास करते हैं और अपने विचारों को सकारात्मकता पर केंद्रित करते हैं। आपकी परिस्थितियां दर्शाती है कि आप किस बारे में सोचते रहते हैं। यदि आप अपने विचार नहीं बदल रहे हैं तो परिणाम नहीं बदलेगा। अपनी सोच बदले। आपका मन आपके द्वारा बोले जाने वाले हर शब्द को सुनता है। हर दिन कुछ अच्छा पढ़े। यह कोई बुक हो सकता है, ऑडियो बुक सुने जो आपके लाइफ को बेहतर बना सकती है। सफलता के लिए प्रयास, कनेक्टिविटी और धैर्य की आवश्यकता होती है। आपके रास्ते में बाधाएं आएंगी, लेकिन फिर भी यदि आप खुद पर विश्वास रखें, कार्रवाई करें और लगातार करते रहे तो आप उन सभी बाधाओं को पार कर जाएंगे। सकारात्मक सोच सकारात्मक परिणाम उत्पन्न करती है। अपनी दृष्टिकोण की खिड़की को साफ और उज्जवल रखें ताकि सकारात्मक विचारों के माध्यम से चमक आ सके।
चैप्टर थ्री, अपने भविष्य की मानसिक फिल्म बनाएं। आप भविष्य में कैसे दिखेंगे, कैसे घर में रहेंगे, जॉब करेंगे या बिजनेस करेंगे, आपका अर्निंग कितना होगा, आपके संबंध कैसे होंगे, नई छवियां बनाएं। इसके लिए आराम से शांत जगह पर बैठ जाएं और अपनी आंखें बंद कर लें और अपने भविष्य में होने वाली चीज़ों को जो आप चाहते हैं कि आपके साथ हो, उन्हें स्पष्टता से देखें। इस तस्वीर को रोज़ देखें। अपने जीवन में होने वाली सभी अच्छी चीज़ों को देखें। इसे आज से ही करना शुरू कर दें और अपनी दिमाग की अविश्वसनीय शक्ति का उपयोग करके अधिक से अधिक सफलता हासिल करें। चैप्टर फोर, जब हम लक्ष्य तय करते हैं, योजना बनाते हैं, तो हम ऐसे व्यक्ति और संसाधनों को अपनी ओर आकर्षित करना शुरू कर देते हैं जो हमारे लक्ष्य तक पहुंचने में हमारी मदद कर सकती है।
जीवन आपको यह देखने के लिए परीक्षण करेगा कि आप अपने उद्देश्य के प्राप्ति के लिए कितना गंभीर हैं।
बाधाएं आएंगी, आप गलतियां करेंगे, असफलताओं को झेलेंगे। आपको इस सब को पार करना है। अपनी लक्ष्य की प्राप्ति के लिए समय सीमा तय करें, लगातार योजना पर काम करते रहें। सभी सफल लोग सफल होने से पहले बहुत सारी असफलता झेली है। चैप्टर फाइव, सफलता की राह अक्सर विपरीत परिस्थितियों से गुजरती है। प्रतिकूलता हमें मजबूत बनाती है। हमें इस बात पर ध्यान केंद्रित करनी चाहिए कि इससे मिलने वाले लाभ बहुत सारे हैं। ये हमारी छिपी हुई क्षमता को बाहर लाती है। किसी कठिन परीक्षा या बाधा से निकलने के बाद हम भावनात्मक रूप से मजबूत होते हैं। प्रतिकूलता हमें कार्रवाई करने के लिए प्रेरित करती है। इससे हम मूल्यवान सबक सीखते हैं। यह हमारे लिए नई रास्ते खोलती है। समस्या एक अवसर हो सकती है, इसलिए सकारात्मक दृष्टिकोण जरूरी होता है। प्रतिकूलता हमारे आत्मविश्वास और आत्मसम्मान का निर्माण करती है। ऐसी परिस्थितियों में हमेशा एक आशावादी रवैया और एक खुले दिमाग बनाए रखने की प्रयास करें। चैप्टर सिक्स, हमारे शब्द में अविश्वसनीय शक्ति है। ये हमारे उज्जवल भविष्य का निर्माण कर सकती है। इसके गलत इस्तेमाल से अवसर नष्ट हो सकते हैं। हमारे शब्द हमारी मान्यताओं की पुष्टि करती है और हमारी मान्यताएं हमारे विश्वास का निर्माण करती है। हम अपने विचार के अनुसार शब्द चुनते हैं। हमारे शब्द हमारे विश्वासों के बारे में बताता है। हमारे विश्वास हमारे काम तय करते हैं, जिससे हमें परिणाम मिलते हैं। इसलिए हमेशा अपने विचारों पर नज़र रखें। हमारे नकारात्मक विश्वास से हमें नकारात्मक परिणाम मिलते हैं। जैसे कोई कहती है, अगर मैं रात को नहाती हूँ तो मुझे बुखार हो जाता है।
तो यहाँ नहाने से नहीं बल्कि उसके नकारात्मक विश्वास के कारण उसे बुखार हो जाता है। ऐसे बहुत से लोग हैं जो रात को नहाते हैं और उन्हें कुछ नहीं होता है। इसी तरह हम बहुत से नकारात्मक विश्वास चीज़ों, लोगों और जगहों को लेके बना लेते हैं। यदि कोई कहता है कि लोग हमेशा उसका फ़ायदा उठा रहे हैं,
तो इससे वो वास्तव में दुखी रिश्तों के लिए खुद की प्रोग्रामिंग कर रहे हैं।
हमारे मन हमारे द्वारा बोले गए हर शब्द को सुनता है।
इससे वो ऐसे व्यक्ति को अपने जीवन में आकर्षित करते हैं जो उनका फ़ायदा उठाते हैं।
हमें अपने नकारात्मक विश्वासों को बदलना चाहिए जिससे हम जीवन में अधिक सफल हो सके। होशपूर्वक अपने शब्दों का चयन करें जो आपको आपके लक्ष्य की दिशा में ले जाएगा। यह आप पर निर्भर करता है कि आप जीवन में क्या चाहते हैं। उन शब्दों का उपयोग करें जो आपके लक्ष्य तक जाने वाले मार्ग के अनुरूप हो। इस विश्वास के साथ काम करें और आप अद्भुत दिशा में यात्रा करना शुरू करें। चैप्टर सेवन। जब कोई आपसे पूछता है कि आप कैसे हैं तो आपका जवाब क्या होता है? जनरली तीन तरह का जवाब हो सकता है, नकारात्मक, औसत और सकारात्मक। नकारात्मक जवाब इस तरह से हो सकता है, मैं थका हुआ हूँ, या भयानक, या यह दिन मेरा नहीं है, या मैं मुसीबत में हूँ। औसत जवाब इस तरह का हो सकता है, जैसे मैं ठीक हूँ, इतना भी बेकार नहीं है। और सकारात्मक जवाब इस तरह का हो सकता है, आज का दिन बहुत अच्छा था, महान, उत्तम, खूबसूरत, आज मैं सातवें आसमान पे हूँ। जब आप इस तरह के सकारात्मक जवाब देने वाले लोगों से मिलते हैं तो बेहतर महसूस करते हैं। नकारात्मक जवाब सुनने पर कई सकारात्मक लोग सोचते हैं कि तुमसे हाल पूछकर ही गलती कर दी। हमेशा सकारात्मक जवाब दे। इससे आप अच्छी और बेहतर परिस्थितियों को आकर्षित करेंगे, क्योंकि यह अक्सर पूछे जाने वाला सवाल है। उत्साह के साथ जवाब दे। चैप्टर एट। हम सभी कभी न कभी शिकायत किए हैं या करते हैं। यदि आप सोच रहे हैं कि ऐसा नहीं है तो अपने करीबी दोस्तों, रिश्तेदार और सहकर्मी से पूछें। शायद हमें पता ही नहीं होता है कि सामने वाला व्यक्ति हमारी शिकायत नहीं सुनना चाहता है, वो तो बस अपनी बारी का इंतजार कर रहा है। सकारात्मक लोग न तो शिकायत करते हैं न सुनते हैं। वे अपनी लाइफ का कंट्रोल अपने पास रखते हैं। वे अपनी गलतियों को सुधारते हैं। हमें भी ऐसा ही करना चाहिए। यदि हम शिकायत करते हैं तो वृद्धि का नियम यहाँ भी काम करता है, जो कहता है कि हम जिस भी चीज़ पे ध्यान केंद्रित करते हैं वह बढ़ता है। यदि आप छोटा मोटा समस्या महसूस कर रहे हैं तो कोशिश करें कि उसे खुद सॉल्व कर लें। फालतू का प्रचार न करें। अपनी अच्छी चीज़ों के लिए कृतज्ञ रहें। अपने ब्लेसिंग्स गिनें।
आशावादी लोगों के साथ रहें। जब हम शिकायत करते हैं तो कहीं न कहीं दूसरों को दोष देते हैं। हम दूसरों को जिम्मेदार ठहराते हैं। हम अपनी जिम्मेदारी खुद नहीं लेते हैं। शिकायत करने से खुद भी खराब महसूस होता है, इसलिए बेहतर यही है कि अपनी परिस्थितियाँ की जिम्मेदारी स्वयं लें और अपनी कमियों को दूर करें। चैप्टर नाइन, अपने दोस्तों या उन लोगों को सावधानीपूर्वक चुनें जिनके साथ आप ज़्यादा समय गुजारते हैं। ऐसे लोगों से दूर रहें जो मौखिक जहर उगलते रहते हैं। जहरीले लोग हमेशा आपको अपने स्तर पर खींचने की कोशिश करेंगे। न चाहते हुए भी आप नकारात्मक होने लगते हैं। सकारात्मक और सफल लोगों के साथ ज़्यादा समय बिताएं। देखें कि वे कैसे सोचते हैं, कैसे काम करते हैं, उनका रवैया कैसा है। आप स्वयं का भी मूल्यांकन कर सकते हैं कि आप कितने सकारात्मक व्यक्ति हैं। एक से दस के पैमाने पे खुद को अंक दें। खराब खबरों से दूर रहें। हमेशा खुद को सकारात्मक चीज़ों में इंगेज रखें। मनुष्य एक स्पंज की तरह है, हम जो भी देखते सुनते हैं वैसा ही व्यवहार करने लगते हैं। आप कभी न कभी किसी को ऐसा गाना सुनते हुए ज़रूर सुने होंगे जो आप सोचते हैं कि गंदा या अश्लील है, और थोड़ी देर बाद आप खुद उस गाने को गुनगुनाते रहते हैं। अपने दोस्तों का मूल्यांकन करें। अपने नकारात्मक सोच वाले दोस्तों से कम से कम मिले। अगर आप स्वयं को एक इंसान के रूप में सुधार रहे हैं तो आपको उन लोगों के साथ जुड़ना होगा जो आपको अगले स्तर तक ले जा सकते हैं। चैप्टर टेन, हर व्यक्ति का डर अलग तरह का होता है। किसी को मौत से डर लगता है तो किसी को निवेश करने से, किसी को सार्वजनिक रूप से बोलने से डर लगता है तो किसी को रिस्क लेने से। अपने डर का जांच करें। आप किस चीज़ से डरते हैं पता करें और क्यों डरते हैं। जनरली ज़्यादातर लोग सार्वजनिक भाषण देने से डरते हैं, आवेदन देने से डरते हैं, कुछ लोग खुद का व्यवसाय शुरू करने से डरते हैं, कई लोग असफलता से डरते हैं, कुछ अपने सीनियर से बात करने से डरते हैं। अपने डरों की सूची बनाएं और एक एक करके उसे दूर करने की कोशिश करें। किसी भी डर को दूर करने का तरीका यही है कि वह काम करे जिससे डर लगता है। अपने कंफर्ट जोन से बाहर निकले। सफलता और विकास के लिए अपने डर को जीतना आवश्यक है। चुनौती को स्वीकार करें। अपने डर से भागना डर के सामने हारने का एक तरीका है। अपने डर का सामना करें। चैप्टर इलेवन, यदि जीवन में किसी कारणवश आपको असफलता मिले या नौकरी छूट जाए या कोई निराशा महसूस हो तो धैर्य न खोएं, दुखी न हो। कई बार ऐसे मौके बेहतर स्थिति उत्पन्न करते हैं। ऐसे कई लोग हैं जिनकी नौकरी छूट जाती है, फिर उन्हें उससे ज़्यादा तनख्वाह वाली नौकरी मिल जाती है, या कोई नया व्यवसाय शुरू करते हैं जिसमें उन्हें बहुत सफलता मिलती है। अपने कौशल पर काम करते रहें। किसी भी कौशल में पारंगत होने के लिए समय, प्रयास और अनुशासन की आवश्यकता होती है। यदि आप प्रयास करते हैं, अपने आप को विकसित करते रहते हैं और नई चीज़ें सीखते रहते हैं तो आप सफल हो जाते हैं। रिजेक्शन से निराश न हो।
प्रयास करते रहें, कभी हार न माने। Chicken soup for the soul के लिए तैंतीस प्रकाशकों ने मना कर दिया, फिर चौंतीसवें प्रकाशक ने छापा और यह बेस्ट सेलिंग बुक रही। चैप्टर ट्वेल्व। अपनी सफलता के लिए ज़रूरी है कि हम दूसरों को सफल होने में मदद करें। नेटवर्किंग महत्वपूर्ण है। यह बेहतर जानकारी और संसाधन प्रदान कर सकता है, समस्याओं को सॉल्व करने में मदद कर सकता है। अधिक से अधिक लोगों के संपर्क में रहे। इसके लिए आप सामाजिक कार्यक्रम में भाग ले सकते हैं, नए क्लब ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, नए समूहों और संगठन में सक्रिय रूप से भाग लें। आप हमेशा सकारात्मक रहें, इससे लोग आपके साथ समय बिताना चाहेंगे। सोचें कि आप अपने समूह को कैसे सर्व कर सकते हैं। मिलने वाले हर व्यक्ति का उल्लेख हर जगह न करें। अपने नेटवर्क के लोगों का सम्मान करें। अपने साथी से रेफरल लें। ऐसे व्यक्ति की तरह बात करें जो सामने वाले के जीवन में वैल्यू ऐड करेगा। समय समय पर लोगों से बातचीत करें। उन्हें उनके बर्थडे, मैरिज डे पे उन्हें बधाई दें। यदि उनके घर में किसी की मृत्यु हो जाए तो उन्हें दुख व्यक्त करें। हर व्यक्ति को महत्वपूर्ण माने, न कि केवल योग्य व्यक्ति को। अपने कंफर्ट जोन से बाहर आने के लिए तैयार रहें। दूसरों की मदद करें। किसी से रेफरल पाने पर उन्हें धन्यवाद दें। याद रखें कि नेटवर्क समय के साथ निर्मित होते हैं। अब संक्षेप में रिमाइंड कर लेते हैं। आपका नज़रिया दुनिया को देखने के लिए आपकी खिड़की है। हमारे विचार हमारे भविष्य बनाते हैं, इसलिए हमेशा अपने विचारों को अपने लक्ष्य पर केंद्रित करें। अपनी सफलता का मानसिक चित्र बनाएं। समस्या से घबराएं नहीं, इसे अवसर की तरह देखें। हमारे शब्दों में बहुत शक्ति होती है। जब कोई पूछे कि आप कैसे हैं तो उन्हें उत्साह के साथ सकारात्मक जवाब दें। अपने करीबी लोगों को सावधानीपूर्वक चुनें। डर को दूर करने का तरीका उस काम को करना है जिसे करने से आपको डर लगता है। हमेशा अपने नेटवर्क को बढ़ाते जाएं। दोस्तों, इस तरह का और वीडियो पाने के लिए प्लीज़ हमारे चैनल Mind dose को सब्सक्राइब कीजिए। यदि आप यह वीडियो फेसबुक पे देख रहे हैं तो प्लीज़ फॉलो कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट्स कीजिए। आप और कौन से बुक का समरी चाहते हैं हमसे शेयर कीजिए। आपका बहुत बहुत धन्यवाद आपके बहुमूल्य समय के लिए।